और जितने भी math student है जो गलतिया होई कोई बात नहीं अब गलतिया उसको सुधारो और किस तरीके से काम करना है थोड़ा विचार करो लेकिन guidance टीचर से guidance लेके ही आगे बढ़ो जब दस्ती अपना दिमाग मत लगा तुम टीनेजर सो भूलो मत उस्यार होगे मानते हैं लेकिन टीनेजर हो यह भी हम एक्सेप्ट करो कि तुम्हारा लिया हुआ डिसीजन गरेंटी नहीं है कि सही होगा तो अपना जोस टीचर का experience डोनों एड होगा तो ही तुम्हारा outstanding result आएगा समझ में रहे क्या तो जितना जोस होता है उतना experience भी matter करना चाहिए समझे क्या तो हमारे बताए हुए जो रास्ते है blindly follow करो जितना तुम्हें रिजल्ट का जोरत है उससे जादा मुझे रिजल्ट का जोरत है समझ में रहा क्या clear है और हो या ना तो experience को gain करो इस वाले attempt से and congratulations ठीक है to all the students जितने लोग भी है सभी को congratulations इतना hard work देने के लिए इतना दो साल महनत करने के लिए अब congratulations हम इस बात को देंगे कि भाई तुम लोग हमको पूर तुम गलतियों को देखे होगे और उस गलतियों को सुधार होगे समझ में रहा है क्या तो अभी समक्राचु लेट कर रहे हैं कि अगले attempt में मौका नहीं दोगे किसी भी हालत में तुम अपना 100% दोगे और यहां से drastically improve करोगे पूरा विश्वास से बाकी हम अपने पूरे team क के तरब से assurance देंगे कि पूरा team का मेरे एक एक मेंबर तुमारा दिल से तुमारे साथ है समय में रहा है क्या बस वो जितना बोल रहे हैं उतना करो मंदाली से करो और जैसा बोल रहे हैं वैसा करो फॉलो करो और हम teachers जितने भी हैं हम expect आप लोगों से भी विल्दी करते हैं कि अपना last 2 में अपना पूरा experience इन लोगों को जोग दीजे और यह लोगों को आप बताएए यह लोग करके रहेंगे हम इनके तरफ से लेते हैं कि आप जितना बोलिएगा उतना यह लोग करके आएंगे करके होगे की नहीं जितना बोला जाएगा करोगे की नहीं तो बस अपना आप अपना experience लोगों को दीजिए यह लोग अपना hard work और जोस अपने तरफ से देगा और देखेगा कि रिजल्ट कई गुना जब अपने hundred potential पर यह लोग अपने exam देंगे फिर देखेगा कि रिजल्ट किस तरीके का आता है वो जो डंका बजेगा ना तो वो लोग देखेंगे I hope कि तुम लोग अपना इस बार जो दस साल मिडास का कंपीट हो रहा है दस साल वाला जो डंका होगा वो सारे पिछले नौ साल के रिजल्ट पर हावी होगा मानते हो मौका दोगे तुम लोग पका ना तो यही लास्ट वर्ड के साथ हम तुन्हों को congratulate करेंगे टीचर के भी महनत को हम जरूर appreciate करेंगे कि जितने भी टीचर है जो महनत किये हैं और इसी तरीके साब महनत करते रहें गाइडेंस देते रहे हैं बच्चों को और हमको पूरा विश्वास है कि यह बच्चे आपके दिया हुए गाइडेंस पर चलके अपना मतलब अपने अपने परिवार का कोचिंग का और इस सहर का पुरे इंडिया में नाम रोशन करेंगे congratulations to one and all thank you दो नहीं संह्डव साब में गाइडेंस, में भाजके नहीं के आी दाम में साबँरी